नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। BA 2nd year में हिस्ट्री वाले पोर्शन को कंप्लीट करते हुए अभी तक हम आधुनिक भारत के इतिहास को कवर कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं। प्लेलिस्ट में आपको लिंक मिल जाएगी इजीली और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक छुड़वा दूंगा, तो वहां से भी आप उसको देख सकते हैं यदि अभी तक आपने नहीं देखा है तो। और आज से हम जो है मध्यकालीन भारत के इतिहास वाले सब्जेक्ट जो काफी लंबे समय से होल्डिंग होल्ड पे पड़ा हुआ था, छोड़ रखा था एक्चुअल में, उसको कवर नहीं किया गया था, तो आज से हमने इस सब्जेक्ट को भी अब कवर करने की ठान ली है और जल्दी इस सब्जेक्ट को भी कवर कर लेंगे। तो अभी तक जो है मध्यकालीन इतिहास वाले सब्जेक्ट में 12 लेक्चर पहले हो चुके थे और आज हम शुरुआत करने जा रहे हैं लेक्चर नंबर 13 से, ठीक है ना। लेक्चर नंबर 13 से आज हम शुरुआत करने जा रहे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होने जा रहा है विजयनगर साम्राज्य। तो कई सारे दोस्त ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि सर डायरेक्ट लेक्चर नंबर 13 से स्टार्ट क्यों, इसके लिए उनको बताना आवश्यक समझा मैंने, क्योंकि इससे पहले 12 लेक्चर हमारे हो चुके हैं मध्यकालीन इतिहास में। प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर क्रम से मिल जाएंगे, सीरियल वाइज मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो अब ये सेशन जो है, ये सब्जेक्ट अब कंटिन्यू चलेगा जब तक कि कंप्लीट नहीं हो जाता है। तो मैं थोड़ी सी आपका जानकारी के लिए बता दूं कि बीए फर्स्ट ईयर में भी जो है, जो अभी हमारा भौतिक भूगोल का सेशन चल रहा था वो एक लेक्चर, एक दो लेक्चर के बाद में कंप्लीट होने वाला है। तो उसके बाद भी कोई नया सब्जेक्ट जो है बीए फर्स्ट ईयर में स्टार्ट होने वाला है। थर्ड ईयर में अभी पॉलिटिकल साइंस में तुलनात्मक विश्व संविधान वाला सब्जेक्ट चल रहा है, जिसमें अभी लगभग 10 या 15 दिन अभी बचे हुए हैं कंप्लीट होने में। तो अब इसी प्रकार से सेशन हो कंटिन्यू आपको 3 लेक्चर पर डे मिलेंगे, बीए फर्स्ट ईयर का, सेकंड और थर्ड ईयर के एक एक लेक्चर आपको डेली, मतलब एक एक क्लास डेली देखने को मिलेगी इस प्लेटफॉर्म पर। इसके अलावा प्रज्ञान का तो आपको पता ही है और मैं आगे भी आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आज का सेशन जो है आपका स्पेशली विजयनगर साम्राज्य पर होने वाला है, ठीक है ना। विजयनगर साम्राज्य, इसको पूरे विस्तार समझेंगे और ये सेशन भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही है। तो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ूं उससे पहले एक बात और बता दूं मैं आप लोगों को, ये सिर्फ BA 2nd year वाले बच्चों के लिए ही नहीं बल्कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम के ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम वाले बच्चों के लिए ये सेशन जो है इंपॉर्टेंट होगा। साथ ही साथ में एमए वाले बच्चे भी जो है वो भी इससे कवर कर सकते हैं। क्लियर है? हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही कंटेंट अब इस सीरीज का प्रोवाइड किया जाएगा आप लोगों को, आगे आप देख पाएंगे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जो भी नए छात्र हैं तो वो इसी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है ना उसे पूरे विस्तार से पढ़ सकते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट सब्जेक्ट मेरे द्वारा यहाँ पढ़ा दिए गए हैं जो फ्री कोर्सेज के रूप में हैं। प्लेलिस्ट में जाइएगा, आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, उनके नोट्स भी मिल जाएंगे उनकी ही डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा प्रज्ञान हिंदी नाम का एक नया यूट्यूब चैनल मेरे द्वारा बना दिया गया है, जहां पर मैं आप लोगों की कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करवाने के लिए प्रतिबद्ध हूं।
वहां पर मैंने अभी टॉप 5000 ऑल इंडिया जीके सीरीज से क्लासेस स्टार्ट की है, जहां पर साढ़े तीन हजार से ज्यादा प्रश्न जो है कवर कर चुका हूं, उससे ज्यादा प्रश्न कवर हो चुके हैं, लगभग 4000 के समथिंग पहुंचने वाले हैं, ठीक है। और जैसे ये सीरीज कंप्लीट होती है, ये वन लाइनर वाली सीरीज है ना, जैसे ये सीरीज कंप्लीट होगी वैसे ही हम इसकी डिटेल क्लासेस कंटिन्यू कर देंगे, जिसमें हिस्ट्री होगा, पॉलिटी होगा, ज्योग्राफी देखने को मिलेगी, जनरल साइंस होगा, एनवायरमेंट होगा, इकोनॉमी होगी, इथिक्स होगी, जनरल हिंदी इंग्लिश होगी। ये सारे सब्जेक्ट आपको पूरे विस्तार से और नोट्स के साथ में प्रज्ञान हिंदी पर देने वाला हूं, विशेष रूप से कॉम्पिटेटिव एग्जाम के ऑल स्टूडेंट को लिए के लिए, ठीक है, जिसमें यूपीएससी से लेकर के वनडे एग्जाम तक के सारे एग्जाम कवर होने वाले हैं आपके, ठीक है ना। चलिए अब शुरू करते हैं अपना सेशन, बढ़ते हैं अपने सिलेबस की ओर। दोस्तों ये आपका सिलेबस है जिसके अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस अभी तक चल रही थी, ठीक है, जिसमें आपके 12 लेक्चर कंप्लीट हो चुके थे और उन 12 लेक्चरों में उन 12 लेक्चरों में हमने फर्स्ट यूनिट को पूरी तरह कवर कर लिया था। अभी तक फर्स्ट यूनिट को पूरी तरह कवर कर लिया था, ठीक है ना। फर्स्ट यूनिट के सारे टॉपिक हो चुके हैं, मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत, दिल्ली सल्तनत पर हो चुका, रजिया सुल्तान बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मंगोल आक्रमण, ये सारे सेशन हो चुके थे। इसके बाद में सेकेंड यूनिट पर भी आए थे हम, जिसमें हमने मोहम्मद बिन तुगलक पर सेशन किया, दिल्ली सल्तनत के विकेंद्रीकरण पर सेशन किया, और इसके आगे जो है क्लास होने वाली थी लेकिन किसी कारण से होल्ड कर दी गई थी और नया सब्जेक्ट ओपन कर दिया था। आज से हम इसको कंटिन्यू कर रहे हैं टॉपिक नंबर एट से, क्लियर है, जो कि सेकेंड यूनिट का टॉपिक है, विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य। दोस्तों दोनों को ही एक साथ इसलिए पढ़ा जाता है क्योंकि ये दक्षिण भारत के एक विशेष साम्राज्य थे ये, ठीक है। तो आज के सेशन में हम विजयनगर साम्राज्य पर चर्चा करेंगे और कल वाले सेशन में बहमनी साम्राज्य पर चर्चा करेंगे। Is it okay? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं अपने डायरेक्टली टेबल ऑफ कंटेंट पर कि देखते हैं कि आज के सेशन में हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो डेली अगर मेरे आप रेगुलर क्लासेस ले रहे हैं तो आप सभी मेरे सभी पॉइंटों से आप लोग परिचित हैं। टेबल ऑफ कंटेंट में क्या-क्या देखने वाले हैं भाई, विजयनगर साम्राज्य हमारा मेन कॉन्सेप्ट है। पढ़ना क्या-क्या है तो सबसे पहले तो हम विजयनगर साम्राज्य की जानकारी लेंगे थोड़ी बहुत, है ना, बेसिक जानकारी, बेसिक इंफॉर्मेशन पर बात करेंगे, जिसे नाम दिया मैंने व्याख्या वाला पॉइंट, एक्सप्लेनेशन का। पॉइंट नंबर टू में हम देखेंगे कि विजयनगर साम्राज्य का केंद्रीय शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, केंद्रीय स्तर की शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी। इसके बाद में देखने वाले हैं पॉइंट नंबर तीन में प्रांतीय शासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, और अंतिम रूप से पॉइंट नंबर चार में हम देखेंगे विजयनगर साम्राज्य की स्थिति के बारे में, उसकी समृद्धि के बारे में, मतलब कि आर्थिक और सामाजिक स्थिति के बारे में। क्लियर? इन चारों पॉइंटों के माध्यम से आप विजयनगर साम्राज्य के बारे में संपूर्ण या कहें कि एग्जाम के दृष्टिकोण से आप संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर लेंगे विद कंटेंट। तो आइए शुरू करते हैं, बढ़ते हैं अपने सेशन में और इन सभी पॉइंटों को एक एक करके डिस्कस करना प्रारंभ करते हैं। दोस्तों सेशन के यदि लास्ट तक आप लोग बने रहते हो तो ये मेरी गारंटी है कि टॉपिक आपको 100% पूरा समझ आएगा, पूरे टॉपिक में कुछ भी रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
एक बार टॉपिक आपने अच्छे से समझ लिया तो मैं गारंटी देता हूं एग्जाम में आप अपनी उम्मीद से ज्यादा लिख करके आओगे और बेहतर कंटेंट के साथ लिख कर आओगे। ऐसा नहीं है कि 10-20 पेज भर के आओगे, कुछ भी कुछ भी वो कुछ भी नहीं लिखना पड़ेगा। बेहतर कंटेंट का यूज करते हुए आप बेहतर आंसर राइटिंग करके आओगे और बेहतर नंबरों की प्राप्ति भी होगी। क्लियर है? चलिए शुरू कर, शुरुआत करते हैं। विजयनगर साम्राज्य। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने जो शायद हो सकता है कि विजयनगर साम्राज्य को पहली बार पढ़ रहे हो। दक्षिण भारत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण साम्राज्य था ये विजयनगर साम्राज्य, दक्षिण भारत का, ठीक है, जिसकी हालांकि स्थापना, हालांकि ज्यादा डिटेल में हम लोग यहाँ नहीं जाएंगे, इसकी स्थापना जो है हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। ज्यादा विस्तार में डिटेल में नहीं जाएंगे, हालांकि जब प्रज्ञान पर चर्चा करेंगे ना कभी इस टॉपिक की, तो इसी एक ही विजयनगर साम्राज्य पर ही कम से कम दो से ढाई घंटे की क्लासेस होगी, जिसमें एक एक पूरे विस्तार से वहां चर्चा करेंगे। लेकिन यहां पर चूंकि बीए वाली क्लास ले रहे हैं, बीए या एमए वाली क्लास है, तो यहां पर थोड़ा सा उसी प्रकार से आ, मतलब कुल मिलाकर के इसके विस्तार का ध्यान रखते हुए, आपके एग्जाम को दृष्टि में रखते हुए यहाँ पर सेशन लूंगा और उसी प्रकार से मैंने यहाँ का कंटेंट मैनेज किया है, जरूरत से ज्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं। आपको पूरा विजयनगर साम्राज्य समझ आएगा। जरा सुनिए ध्यान से, एक कहानी के रूप में सुनोगे ना तो सबको समझ आएगा, ठीक है। अभी फिलहाल कुछ नोट डाउन नहीं करना है, यदि आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो नोट डाउन नहीं करना है, नोट डाउन करना है तो डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ की लिंक दे दूंगा मैं, वहां से डाउनलोड करना लेक्चर खत्म होने के बाद में, उसके बाद आराम से नोट्स बनाइए, है ना। जैसे भी अब जो नहीं बनाना चाहता ना, ये यही तो नोट्स है यार, शॉर्ट नोट ही है, इससे ज्यादा कम कंटेंट और क्या करोगे आप लोग, पर्याप्त है ये, है ना, इतना होना भी चाहिए रिवीजन के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं विजयनगर साम्राज्य की व्याख्या की। व्याख्या में क्या लिखना चाहिए आपको, तो सामान्य सी जानकारी, जैसे विजयनगर साम्राज्य जो है 200 वर्षों से अधिक समय तक दक्षिण भारत में स्थापित रहा, कायम रहा। 200 वर्षों से भी ज्यादा समय तक विजयनगर साम्राज्य 200 वर्षों से भी ज्यादा समय तक दक्षिण भारत में कायम रहा, दक्षिण भारत में कायम रहा। विजयनगर नरेशों मतलब राजाओं ने केवल विजय और विस्तार की नीति पर ही अपना ध्यान नहीं दिया, बल्कि वहां की राज व्यवस्था और कल्याणकारी प्रशासन के गठन के प्रति भी वो हमेशा सचेत रहे। सुनिएगा ध्यान से, क्या कहा जा रहा है, ये अंडरस्टैंडिंग के लिए नहीं है आपको, ये व्याख्या वाला बिंदु ये समझाएगा कि आप किसी भी टॉपिक पर कितनी भी अच्छी पकड़ क्यों ना रखते हो, लेकिन हमें किस कंटेंट को व्याख्या वाले बिंदु में रखने की आवश्यकता होती है, ताकि एग्जामिनर जब कॉपी चेक करे तो आपकी वो व्याख्या वाला पॉइंट पढ़ के ही आपको नंबर देते। तो इस व्याख्या वाला पॉइंट का बहुत महत्व है। एक बात और मैं सजेस्ट करूंगा आप लोगों को कि यदि टॉपिक की बेहतर जानकारी है तो ही आप ये व्याख्या वाला पॉइंट आंसर राइटिंग में कॉपी में लिखिएगा, और यदि टॉपिक की अच्छी जानकारी नहीं है और व्याख्या वाले बिंदु को आप बेहतर तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाते हो तो व्याख्या वाले पॉइंट को वहां मत लिखिएगा, डायरेक्ट टॉपिक से स्टार्ट कर दीजिए।
हाँ, नंबर थोड़े कम मिलेंगे, लेकिन लेकिन आप क्या है कि जब व्याख्या वाला पॉइंट भी रख देते हो और वहां पर भी कुछ भी शब्द लिख देते हो ना, तो फिर वहां थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। इसलिए शब्दों का विशेष ध्यान रखें आप लोग। तो विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत में 200 वर्षों से भी ज्यादा समय तक कायम रहा। यहाँ के जो नरेश थे, जो शासक थे, जो राजा थे, उन्होंने विजय और विस्तार की नीति के माध्यम से अपने राज्य का, अपने साम्राज्य का काफी विस्तार किया। लेकिन कहा जाता है कि इन्होंने, मतलब इन राजाओं ने सिर्फ अपने राज्य या साम्राज्य के विस्तार पर ही ध्यान नहीं दिया, बल्कि अपने साम्राज्य के अंदर वहां के शांति व्यवस्था, राज व्यवस्था और वहां प्रशासन कल्याणकारी हो, इसके लिए भी उन्होंने अथक प्रयास किए हैं। राज्य पद्धति के संस्थापक शासकों में, शासकों जैसे संगम वंश के हरिहर और देवराय द्वितीय, कृष्णदेवराय और राम राय, ये कुछ प्रमुख ऐसे शासक माने जाते हैं विजयनगर साम्राज्य के, जिन्होंने यहाँ के साम्राज्य विस्तार में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। दैट्स ऑल, इतना कंटेंट। अब अगर इस पूरे कंटेंट में आप लोग एक थोड़ा सा तीव्र तीक्ष्णता के साथ देखोगे ना, तो आपको समझ आएगा इसमें दो या तीन बातें ही लिखी गई है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। एक तो फैक्ट आपको क्या मिल रहा है यहाँ से कि दक्षिण भारत में ये शासन व्यवस्था 200 वर्षों से भी ज्यादा समय के लिए प्रचलित थी या स्थापित थी। यहाँ के नरे राजाओं ने अपने साम्राज्य विस्तार के साथ ही साथ में यहाँ की जनता के कल्याण का भी विशेष ध्यान रखा। दो बात हो गई। तीसरी बात थी कि यहाँ के साम्राज्य विस्तार के लिए कुछ विशेष शासक थे जिनका नाम है हरिहर, पूरा नाम हरिहर बुक्का भी है। उसके अलावा देवराय द्वितीय, कृष्णदेव देवराय और रामराय, ये चार विशेष शासक रहे हैं जिन्होंने विजयनगर साम्राज्य का विस्तार विशेष रूप से किया है। तो ये तीन फैक्ट मात्र आपके इस व्याख्या वाले बिंदु में। तो एक कुछ फैक्ट ले लीजिए, चाहे टॉपिक कोई सा भी हो, दो तीन चार फैक्ट को पकड़िए, उन फैक्टों को ही इस प्रकार से एक्सप्लेन कीजिए कि आंसर चेक करने वाले को मजा आ जाए, है ना। इसके बाद में पॉइंट नंबर सेकंड में हम देखने वाले हैं कि विजयनगर साम्राज्य की जो केंद्रीय स्तर की व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी। केंद्रीय स्तर की दोस्तों बात करेंगे हम कुछ पॉइंटों के माध्यम से, कुछ कुछ पांच पॉइंट लेंगे कि केंद्रीय स्तर का जो प्रशासन व्यवस्था थी उस प्रशासन व्यवस्था में कौन कौन हुआ करता था, कौन कौन उसका अंग हुआ करता था केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था का। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं केंद्रीय केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था के मुख्य केंद्र की। मुख्य केंद्र मतलब केंद्र, मुख्य केंद्र बिंदु कौन होता है, चाहे कोई सी भी राज्य व्यवस्था हो, कोई सी भी केंद्रीय शासन व्यवस्था हो, वहां का जो मुख्य केंद्रीय बिंदु होता है वो होता है राजा, वहां का शासक, ठीक है, सम्राट। तो राजा को, राजा, राजा को यहाँ बेसिक, बेसिकली यहां पर राय कहा जाता था। क्या कहा जाता दोस्तों? राय। राजा को राय कहा। देखिए विजयनगर राज्य में एक प्रजातंत्रात्मक व्यवस्था हुआ करती थी। प्रजातंत्रात्मक मतलब जिसे हम लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जनता को इन शासन व्यवस्था में भाग लेने के पूरे अधिकार थे, उनको लगभग लगभग संपूर्ण स्वतंत्रता थी और इतनी स्वतंत्रता उनके पास थी कि वहां की शासन व्यवस्था लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था कहला सकती थी। इसके अलावा राज्य तथा शासन का जो केंद्र बिंदु राजा हुआ करता था उसे क्या कहा जाता था? राय कहा जाता था। याद रखिएगा। तो विजयनगर साम्राज्य में राजा को राजा, सम्राट, है ना, आदि आदि ना कहते हुए राय कहा जाता था। क्या? राय। सारी नागरिक और सैनिक शक्तियां जो भी पावर थी, जो भी शक्तियां थी, जैसे है ना मिलिट्री पावर हो गई वहां की, और जो नागरिकों से संबंधित जो भी पावर्स होंगी वो सारी पावर राय के पास ही हुआ करती थी या राजा के पास ही हुआ करती थी। प्राचीन भारतीय परंपरा के अनुसार राजा का राज्याभिषेक राज्याभिषेक किया जाता था, उसे जन कल्याण, जब राज्याभिषेक होता है है ना, एक तरह से शपथ समारोह, तो इस शपथ समारोह में वह मतलब राजा जो है जन कल्याण और प्रजा के पालन की शपथ लेता था। जैसे आज हम संविधान की सुरक्षा की, संविधान की पालन की शपथ लेते हैं, कोई भी हमारे प्रशासनिक अधिकारी होते हैं जब अपने पद ग्रहण करते हैं तो शपथ लेना होती है, तो संविधान की रक्षा की शपथ लेते हैं, है ना। इसी प्रकार से उस समय चूंकि संविधान नहीं था, ये जन कल्याण की और प्रजा पालन की शपथ लिया करते थे। क्लियर हुआ? इसके अलावा सेकंड पॉइंट में हम बात करते हैं युवराज की। अब राजा के बाद में किसका नंबर आना चाहिए? युवराज का आएगा, ठीक है, युवराज का नंबर आएगा। तो राजा के बाद युवराज का पद होता था। राजा का सबसे बड़ा पुत्र सामान्यतः युवराज घोषित कर दिया जाता था। सामान्यतः कहा मैंने, सर्वथा नहीं, सामान्यतः। सामान्य रूप से अगर देखें तो युवराज कौन होगा? राजा का सबसे बड़ा पुत्र। लेकिन किसी परिस्थितियों में राजा का बड़ा पुत्र होने के बावजूद भी उसे युवराज घोषित नहीं किया जाता था। कुछ परिस्थितियां ऐसी बन जाती थी। लेकिन सामान्य स्थितियों में अगर देखें तो युवराज, राजा का जो सबसे बड़ा पुत्र होगा वही युवराज घोषित कर दिया जाता था। युवराज के अभिषेक को युवराज पदाभिषेक कहते थे। जिस तरह से राजा का राज्याभिषेक होता था उसी प्रकार से युवराज का भी राज्याभिषेक होगा, लेकिन उस राज्याभिषेक को क्या कहा जाता था? पदाभिषेक, युवराज पदाभिषेक। अधिकांश राजाओं ने अपने जीवन काल में ही युवराजों को नियुक्त कर दिया था, इसलिए विजयनगर साम्राज्य में उत्तराधिकारी की कभी समस्या आई ही नहीं। ये बात विशेष रूप से आप लोग याद रखिएगा। कई राजा कई राजा अपने जीवन काल में, या कहें कि कई राजा अपने युवराज को घोषित नहीं कर पाते, नियुक्त नहीं कर पाते थे, उससे पहले ही किसी भी कारण से उनकी मृत्यु हो जाया करती थी। तो ऐसी परिस्थिति में उस शासन व्यवस्था में जो है कलह कहें कि उस सम, समस्या में जो है कई प्रकार के विद्रोह उत्पन्न होते थे शासन व्यवस्था के अंदर, है ना, क्योंकि जितने भी वहां के पुत्र बांधव बंधु होंगे वो सब के सब राजा बनने का प्रयास करेंगे। तो ऐसी परिस्थिति में वहां पर जो है गृह युद्ध जैसी संभावनाएं बनना पॉसिबल होती थी, ठीक है। तो इसी कारण से इसी कारण से लेकिन विजयनगर साम्राज्य की अगर बात करें तो यहाँ के जितने भी राजा थे उन्होंने बहुत पहले ही, मतलब अपने जीवन काल में ही, लगभग सभी राजाओं ने अपने जीवन काल में ही युवराजों को की नियुक्ति कर दी थी कि जैसे ही राजा को यदि कुछ भी हुआ तो उसके तुरंत बाद में युवराज शासन व्यवस्था को राजा बनकर के संभाल ले। और इसीलिए यहाँ पर कभी भी उत्तराधिकारी जैसी समस्या नहीं हुई, विद्रोह जैसी समस्या उत्पन्न नहीं हुई। क्लियर है? इसके बाद में पॉइंट नंबर थ्री में हम देखने वाले हैं, इंग्लिश में भी कंटेंट अवेलेबल है ना, ध्यान रखिएगा, जो भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं रिवीजन कर सकते हैं पीडीएफ डाउनलोड करके। इसके बाद बात करते हैं संरक्षक की। अब कभी यह भी हो सकता है ना कि किसी राजा ने अपने बड़े पुत्र को युवराज घोषित कर दिया, लेकिन पता चला कि वो युवराज अभी अठारह साल का हुआ ही नहीं है, बीस इक्कीस साल का हुआ नहीं है, मतलब अल्पायु बच्चा है अभी, तो उस स्थिति में क्या करेंगे? तो लेकिन उसको युवराज घोषित करना भी जरूरी है, समझ रहे हैं आपको, युवराज घोषित करना भी जरूरी है। तो राजा के द्वारा अपने बड़े पुत्र को या छोटे पुत्र को जो भी है युवराज घोषित कर दिया जाता था और उसके संरक्षण के लिए मंत्रियों को लगाया जाता था जो योग्य हो, और उन्हीं योग्य मंत्रियों के नेतृत्व में ही युवराज कार्य करता था। ऐसे कुछ विशेष योग्य मंत्री थे जिनका नाम था वीर नरसिंह, ठीक है, राम राय, वीर नरसिंह और राम राय, ये तो विशेष ऐसे मंत्री थे, विशेष ऐसे मंत्री थे जो आगे चलकर के यहाँ के राय भी बन गए, राय भी बने, राय मतलब राजा बने, ठीक है, और इन्होंने एक अलग ही वंश की शुरुआत कर दी थी। मंत्री थे, मंत्री के बाद में ये खुद ही यहाँ के राजा बन गए थे। क्लियर है? इसके अलावा पॉइंट नंबर फोर में हम बात करते हैं, केंद्रीय स्तर पर एक राज परिषद या मंत्री परिषद भी हुआ करती थी, राज परिषद या मंत्री परिषद भी हुआ करती थी। यदि आपने बीए फर्स्ट ईयर में संविधान पढ़ा हो और संविधान का पहला ही लेक्चर संविधान के स्रोत पढ़ा हो, तो वहां पर भी आपने देखा होगा विजयनगर साम्राज्य के शासन व्यवस्था, क्योंकि विजयनगर साम्राज्य की जो शासन व्यवस्था थी जिसमें राज परिषद और मंत्री परिषद का जिक्र किया गया था, हमारा संविधान इससे भी प्रभावित है। याद रखिएगा दोस्तों, ये भी हमारे संविधान का स्रोत है, क्योंकि ये भी हमारी एक ऐतिहासिक घटना रही है, तो इसे भी हमने संविधान के स्रोत के रूप में बीए फर्स्ट ईयर में भारतीय संविधान वाली सीरीज में पढ़ा हुआ है। फिर हम थे कहां पर कि विजयनगर साम्राज्य में केंद्रीय स्तर पर एक राज परिषद या मंत्री परिषद हुआ करती थी। दोनों ही परिषदों का कार्य था राजा को सलाह देना। क्या था? राजा को सलाह देना। बस थोड़ा सा डिफरेंस ये था कि राज्य परिषद थोड़े छोटे स्तर की थी और मंत्री परिषद बड़े स्तर की हुआ करती थी। इसमें बड़े बड़े मंत्री भाग लेते थे, महत्वपूर्ण बड़े बड़े मंत्री भाग लेते थे। और इस मंत्री परिषद का शासन व्यवस्था में बड़ा विशेष महत्व था। हालांकि ऐसा नहीं है कि राजा इनकी सलाह को मानने के लिए बाध्य था, ऐसा नहीं था, लेकिन फिर भी मंत्रिपरिषद का महत्व शासन व्यवस्था में सर्वोपरि था, बहुत ज्यादा था। क्लियर है? इसके बाद में अंतिम रूप से दंडनायक या अन्य अधिकारी। तो केंद्रीय स्तर पर विजयनगर साम्राज्य में कुछ अन्य अधिकारी भी हुआ करते थे। दंडनायक मतलब कि जैसे आज के हमारे जज साहब होते हैं, मजिस्ट्रेट होते हैं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में देख लीजिए, हाई कोर्ट में, या जो है स्टेट स्तर की जो भी न्यायालय है हमारे, ठीक है, अधीनस्थ न्यायालय जो होते हैं या सेशन कोर्ट होते हैं, उनमें जो भी न्यायाधीश होते हैं, ठीक है, जजेस होते हैं, तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी एक दंडनायक नियुक्त किया गया था, दंडनायक, है ना। इसके अलावा अन्य अधिकारी, जैसे केंद्र में दंडनायक नाम का उच्च अधिकारी हुआ करता था, दंडनायक, जैसे आज हम जजेस बोलते हैं ना, जज बोलते हैं, उस समय उस समय जो है दंडनायक बोला जाता था विजयनगर साम्राज्य में। तो प्रशासकीय अधिकारियों को कार्यकर्ता कहा जाता था, प्रशासकीय अधिकारियों को कार्यकर्ता। तो ध्यान दीजिएगा, अधिवक्ता मतलब कि जो जज थे, न्यायाधीश थे, उनको दंडनायक, और जो अन्य अधिकारी हुआ करते थे, प्रशासनिक अधिकारी हुआ करते थे, जैसे आज के प्रशासनिक अधिकारी, प्रशासनिक विभाग को किसी भी अधिकारी को आप ले लीजिए, ठीक है, तो उन अधिकारियों को कार्यकर्ता कहा जाता था। क्या? कार्यकर्ता। और इसके अलावा केंद्रीय सचिवालय के विभिन्न विभागों में रायसम मतलब सचिव और किड़ीकिम मतलब लेखाकार जैसे अधिकारी भी होते थे। शाही मुद्रा रखने वाला अधिकारी मुद्राकर्ता कहलाता था। तो यहां से विशेष जानकारी है और विशेष फैक्ट भी है इस पॉइंट में। क्या फैक्ट है कि यहां पर दंडनायक, दंडनायक कौन होता था? दंडनायक दंड देने वाला, जिसे आज वर्तमान में हम न्यायाधीश बोलते हैं, इसी प्रकार से विजयनगर साम्राज्य में उसे दंडनायक बोला जाता था। एक उच्च अधिकारी होता था, ठीक है, जो सभी फैसले सुनता था और अंतिम रूप से वो अपना निर्णय देता था। उसके अलावा प्रशासनिक जो अधिकारी होते थे उनको कार्यकर्ता कहा जाता था। प्रशासनिक अधिकारियों को कार्यकर्ता, जैसे कलेक्टर हो गए, आईएएस अधिकारी, उनको कार्यकर्ता कहा जाता था। इसके अलावा केंद्रीय स्तर पर जो सचिवालय है, जैसे वर्तमान में भी सचिवालय है ना, तो केंद्रीय स्तर पर जो सचिवालय हैं, उन सचिवालयों के जो अलग अलग विभाग हैं, उन विभागों में जो सचिव काम करते थे ना, उन सचिवों को क्या कहते थे? रायसम। क्या कहते थे? रायसम। और वहीं जो लेखाकार होते थे, लेखाकार होते थे, उनको किड़ी कड़ीकिम कहा जाता, कड़ीकिम। और इन सबके अलावा एक शाही मुद्रा जो रखता था, शाही मुद्रा, ताकि उसकी चोरी ना हो जाए, कोई फ्रॉड ना कर ले, उस शाही मुद्रा की देखरेख करने वाले अधिकारी को मुद्राकर्ता कहा जाता था। ये पांच पॉइंट हैं केंद्रीय स्तर की व्यवस्था को लेकर के। दोस्तों पांचों पॉइंटों को बेहतर तरीके से रिवीजन लगाइएगा, रटने की कोई जरूरत नहीं है, बस समझते चलिएगा, सिर्फ कहानी के रूप में समझोगे सबको समझ आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की, प्रांतीय प्रशासन। अब तक आपने ये तो देख लिया कि ठीक है, विजयनगर साम्राज्य में केंद्रीय स्तर का किस प्रकार की शासन व्यवस्था थी, केंद्रीय स्तर पर किस प्रकार की शासन व्यवस्था थी, कौन कौन से पद निर्धारित किए गए थे। तो क्या विजयनगर साम्राज्य में केंद्रीय स्तर के अलावा क्या प्रांतीय स्तर पर भी शासन व्यवस्था थी, मतलब राज्य स्तर पर, जैसा कि वर्तमान में भारत में है? केंद्र स्तर की सरकार अलग है, राज्य स्तर की अलग है और स्थानीय स्तर की अलग है। तो क्या विजयनगर साम्राज्य में भी कुछ ऐसा ही था? तो एग्जैक्टली ऐसा ही था। केंद्र स्तर की सरकार की व्यवस्था भी आपने देखी है। अब हम जरा कुछ बातें करेंगे प्रांतीय स्तर की या स्थानीय स्तर की, दोनों को साथ साथ में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। विजयनगर का विशाल साम्राज्य प्रांतों में विभाजित था। क्या कहा यहाँ पर? प्रांतों में विभाजित था। पूरा जो साम्राज्य था ये प्रांतों में विभाजित, प्रांतों में विभाजित था, प्रांतों में विभाजित था। कुछ विद्वानों ने प्रांतों की संख्या छह बताई है कि उस समय, उस समय संभवतः विजयनगर साम्राज्य में मात्र छह प्रांत मतलब छह राज्य हुआ करते थे, लेकिन ये संख्या जो है स्थायी नहीं थी। ये संख्या समय के साथ साथ कम ज्यादा होती रही। और सबसे ज्यादा अगर हम बात करें, सबसे ज्यादा संख्या राज्यों की कब रही, तो जहां तक मेरा मानना है या जितना मैंने पढ़ा है, तो कृष्ण देवराय के समय में, शासन व्यवस्था के समय में, कृष्ण देवराय के शासन काल के समय में राज्यों की संख्या सबसे ज्यादा मानी जाती है। ठीक है, तो इसीलिए कह सकते हैं कि ये संख्या, राज्यों की संख्या लगातार परिवर्तित होती रही है। सामान्यतः राज्य परिवार के व्यक्तियों को ही प्रांतीय गवर्नर के रूप में नियुक्त किया जाता था। किनको? राज परिवार के जो व्यक्ति होते थे, बड़े पुत्र को तो युवराज बना दिया, बाकी के जो सदस्य होते थे उनको प्रांतीय गवर्नर के रूप में नियुक्त कर दिया जाता, जाता था। और जरूरी नहीं था कि राज परिवार के लोग ही यहाँ के गवर्नर बनेंगे राज्यों के। इसके अलावा जो भी एक विश्वसनीय या काबिल जो भी अधिकारी होंगे, जो सेना में अधिकारी हो सकते हैं, सैनिक अधिकारी होंगे, तो उनको भी बनाया जा सकता था। ऐसा कोई नियम नहीं था कि राज परिवार के लोग ही बनेंगे, पर सामान्यतः, सामान्यतः कहा गया है कि सामान्यतः राज परिवार के लोग ही इस पद को धारण करते थे, किसके? गवर्नर पद को, है ना। और प्रांतीय गवर्नरों को काफी विस्तृत अधिकार भी दिए गए थे, काफी विस्तृत अधिकार थे। और अधिकारों में अब दिमाग में उठता हो, क्या केंद्र सरकार, केंद्र क्या केंद्र सरकार जो है इनको, इनके प्रांतों के कार्य में हस्तक्षेप करती थी या नहीं? तो एग्जैक्टली हम कह सकते थे कि छोटे मोटे सामान्य कार्यों में अगर बात करें तो बिल्कुल हस्तक्षेप नहीं करती थी, लेकिन जब कोई विशेष कार्य ऐसा हो जो केंद्र के हस्तक्षेप के बिना कार्यरत ना हो, तो फिर ऐसी स्थिति में केंद्र भी हस्तक्षेप करती थी प्रांतों में, है ना। तो यहां से क्या समझ आया आप लोगों को? प्रांतीय शासन व्यवस्था के अंतर्गत विजयनगर साम्राज्य जो है छोटे छोटे राज्यों में बटा हुआ था। इसमें अधिकतम जो संख्या है कुछ विद्वानों के द्वारा, इतिहासकारों के द्वारा छह राज्यों की संख्या बताई गई है, लेकिन ये संख्या स्थायी नहीं थी, समय समय पर परिवर्तित होती रही है।
और बात करें सबसे ज्यादा संख्या राज्यों की कब रही थी, तो कृष्णदेवराय के शासनकाल में सर्वाधिक रही थी। इसके अलावा प्रांतीय गवर्नर कौन होते थे, तो सामान्य रूप से देखें तो राज परिवार के ही लोग हुआ करते थे, ठीक है, और इनको काफी ज्यादा अधिकार भी दिए जाते थे। लेकिन इसके अलावा कुछ पॉइंटों के माध्यम से हम यहाँ के शासन व्यवस्था को भी समझने वाले हैं। जरा सुनिए, स्थानीय शासन, स्थानीय शासन, इसी में प्रांतीय शासन, प्रांत के अंदर भी जो स्थानीय स्थिति होगी, जैसे आज हमारे नगर पालिकाएं होती है, ग्राम पंचायतें होती है, तो ये हमारे स्थानीय सरकार है। तो इसी प्रकार से उस समय भी जो है इसको डिवाइड किया गया था शासन व्यवस्था को। स्थानीय शासन की बात करें तो दक्षिण भारत में सदियों से चली आ रही, दक्षिण भारत में जो परंपरा चली आ रही थी सदियों से, वही स्थानीय शासन से संबंधित दो संस्थाओं सभा और नाडु का अस्तित्व विजयनगर साम्राज्य में रहा है। दक्षिण भारत में दो सभाओं की बड़ी परंपरा चली आ रही थी काफी लंबे समय से। क्या नाम था उन सभाओं का? सभा और नाडु, दो संस्थाएं थी, सभा और नाडु नाम के। आपने थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे आप लोग तो अधिकतर देखेंगे कि अधिकतम शासन व्यवस्थाओं में जब भी हमने बात की, चाहे वो प्राचीन समय की हो, चाहे फिर वो मध्यकालीन समय की हो, चाहे फिर वो हमारे संविधान लागू होने से पहले की और आधुनिक इतिहास की बात हो, जितनी भी शासन व्यवस्थाओं की बात की है तो दो सभाओं का हर एक शासन व्यवस्था ने निर्माण किया है, दो सभाओं का। और आज वर्तमान में भी दो सभाएं ही चलती, जैसे लोकसभा, राज्यसभा। राज्य स्तर पर देखेंगे तो विधानसभा और विधान परिषद, है ना। तो और सिर्फ भारत में ही नहीं, आप विदेश में कहीं भी और चले जाइए, अमेरिका में चले जाइए, ब्रिटेन में चले जाइए, है ना, स्विट्जरलैंड में, फ्रांस में, चीन में, कहीं पर भी जाएंगे तो आपको हमेशा दो सभाएं ही मिलेगी। तो देखिए ना, विजयनगर साम्राज्य के समय में भी दो सभाओं का विशेष बोलबाला था, अस्तित्व में थी। ये विजयनगर साम्राज्य के राजाओं ने नहीं बनाई थी, ये तो दक्षिण भारत के परंपराओं के अनुसार जो चला आ रहा था, दक्षिण भारत की परंपराओं के अनुसार जो चला, जो परंपरा चली आ रही थी उनके अनुसार ही था ये सभा और नाडु। स्थानीय शासन के लिए विजयनगर साम्राज्य ने आयकर व्यवस्था प्रचलित की। किसके लिए? स्थानीय शासन के लिए। भाई स्थानीय, जैसा आज सरपंच, स्थानीय शासन व्यवस्था कौन चलाता है? सरपंच चलाएगा ना, गांव की ग्राम पंचायत की शासन व्यवस्था सरपंच चलाता है। उसी प्रकार से आयकर व्यवस्था प्रचलित की गई थी स्थानीय शासन को चलाने के लिए। और यह भी याद रहे कि जो आयकर व्यवस्था थी यह किसी एक व्यक्ति की नहीं बल्कि बारह व्यक्तियों का समूह हुआ करता था। क्या था? बारह व्यक्तियों का समूह था। और इसे काम दिया गया था कि वो अपने क्षेत्र में शांति व्यवस्था और शांति व्यवस्था बनाए रखे और कर की वसूली करे। और इनको जो वेतन दिया जाता था वो वेतन दिया जाता था कर मुक्त भूमि, कर मुक्त भूमि के रूप में वेतन दिया जाता था। ये किसको? आयकरों को।
ठीक है, ये आयगर ही स्थानीय स्तर पर शासन व्यवस्था का संचालन करते थे। आयगरों के लिए विशेष नियम रखे गए थे कि जो है ये जो भी ये लगान वसूल करते हैं, कर वसूल करते हैं, उसका 50% हिस्सा जो है केंद्र सरकार को ट्रांसफर करेंगे, बाकी 50% में ये यहाँ की शासन व्यवस्था को संचालित करेंगे। ठीक है, और इनके पास जो भूमि होगी वो कर मुक्त भूमि होगी, स्पेशली इनके पास जो होगी वो, ठीक है, कर मुक्त भूमि होगी। तो इसके अलावा और भी कई उत्तरदायित्व भी दिए गए थे, ठीक है, और कुछ अधिकार भी दिए गए थे, है ना। चलिए, और इसी से आधुनिक भारत में आते आते इसी से जो जमींदारी प्रथा थी ना, वो इसी से उपजी थी। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं कि कल्याणकारी शासन, कल्याणकारी प्रांतीय स्तर पर ना, कल्याणकारी शासन कहां पर, राज्य स्तर पर, प्रांतीय स्तर पर। तो कृष्ण देवराय ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ आमुक्त मालद, इनका ग्रंथ था उस समय लिखा गया, कृष्ण देवराय जो कि यहाँ के बड़े एक प्रसिद्ध शासक रहे हैं, राजा रहे हैं, उन्होंने ग्रंथ लिखा आमुक्त मालद। उसमें लिखा कि अपनी प्रजा की सुरक्षा और कल्याण को सदा आगे रखो, तभी देश की जनता राजा के कल्याण की कामना करेगी। कितनी अच्छी बात कही उन्होंने। देखिए लिखा है कि अपनी प्रजा की सुरक्षा और कल्याण को हमेशा आगे रखो, प्राथमिकता दो, तभी उस देश की जनता या आपके देश की जनता राजा के कल्याण की कामना करेगी। राजा का कल्याण तभी होगा जब देश प्रगति करेगा या समृद्ध होगा। तो विजयनगर के राजा अपने अभिलेखों में बार बार नीति, न्याय और समता मतलब समानता के सिद्धांतों के अनुसार शासन करने का उल्लेख करते हैं। मतलब ये हुआ कि विजयनगर के, विजयनगर साम्राज्य के जितने भी राजा हुआ, राजा हुए, उन सभी राजाओं ने जो शासन व्यवस्था संचालित की है उसमें विशेष रूप से नीति की, न्याय की या कहें कि समानता की विशेष जो है उनका ध्यान रखा, या कहें कि उनका उन सिद्धांतों पर विशेष रूप से उन्होंने उन सिद्धांतों का पालन किया है। विजयनगर के शासकों ने सभी धर्मों के प्रति सहिष्णुता की नीति का पालन किया। मतलब धर्म कहें कि धर्म विशेष को लेकर के कभी भी इन शासकों ने किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया अपने शासन व्यवस्था में या अपनी जनता के साथ में, ठीक है। और इसको नाम दिया था धर्म निरपेक्षता, जिसे आज हमारे संविधान में भी स्थान दिया गया है। तो विजयनगर साम्राज्य में भी जो साम्राज्य था वो धर्म निरपेक्ष था, कोई धार्मिक नहीं था, धर्म निरपेक्ष था। सभी धर्मों को समान महत्व दिया जाता था इनके शासन व्यवस्था का, उस व्यवस्था में। दंड व्यवस्था आमतौर पर कठोर कठोर हुआ करती थी और उस समय कठोर शासन व्यवस्था, दंड व्यवस्था का होना भी बहुत ज्यादा जरूरी था उस समय की परिस्थितियों के अनुसार। इसके अलावा अन्य शब्दों में बात करें, अन्य बात करें तो दोस्तों ये आपके तीन पॉइंट क्लियर होते हैं, है ना, जिसपे हमने केंद्रीय स्तर पर और प्रांतीय स्तर पर भी चर्चा कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं इसकी आर्थिक और सामाजिक स्थितियों की, कि यहाँ की आर्थिक और सामाजिक स्थितियां कैसी थी।
ठीक है, विजयनगर साम्राज्य में आर्थिक स्थिति कैसी थी? तो सबसे पहले आर्थिक स्थिति की बात करते हैं। आर्थिक स्थिति की बात करें तो विजयनगर साम्राज्य का वाणिज्य या व्यापार बहुत ज्यादा संपन्न हुआ करता था। यहाँ राजा ही नहीं आम लोग भी बहुत धनवान हुआ करते थे, क्योंकि जनता के पास अधिकार थे, पूरा साम्राज्य संपन्न था और जितने भी शासक आए सबने जनता के कल्याण के लिए कार्य किया। उनको पता था कि अगर जनता का कल्याण होगा तो राज्य अपने आप समृद्ध होते चला जाएगा, अपने आप सफल होगा, है ना। आज हर लीडर यही तो सोचता है। लीडर आज किस भूमिका का बयान करता है, वो समझता है कि जो उसके पीछे जुड़े हुए हैं यदि वो उनका कल्याण करेगा, उनका फायदा होगा, तो लीडर अपने आप ऊपर उठता चला जाएगा। और इसी नीति का पालन किया था विजयनगर साम्राज्य के राजाओं ने, ठीक है ना। अन्य राजाओं की तरह नहीं थे ये लूटने खाने वाले, सीधी बात है। तो यहाँ पर राजा ही नहीं बल्कि आम जनता भी धनवान हुआ करती थी। बाजार में अनाज और रोजमर्रा के उपयोग की वस्तुओं की कोई कमी नहीं थी, बल्कि मांग कम थी, पूर्ति भरपूर थी। ईरानी यात्री अब्दुल रज्जाक नाम का एक ईरानी यात्री हुआ करते थे, इन्होंने विजयनगर साम्राज्य के बारे में काफी विस्तार से लिखा है। उनका एक छोटा सा पॉइंट है कि संपूर्ण, उन्होंने कहा कि संपूर्ण विश्व में, पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया को लगभग मैंने विजिट किया और पूरी दुनिया के बारे में लगभग मैंने लिखा है, लेकिन आज तक पूरे संसार में ऐसा नगर न तो मैंने कभी देखा और ना ऐसे नगर के बारे में मैंने कभी सुना है। राजभवन के आसपास पानी की छोटी-छोटी नहरें बहती है। सारा नगर भव्य भवनों, मंदिर और लंबी और सुंदर सड़कों से सुशोभित था। एक सेकेंड। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि विजयनगर साम्राज्य की जो आर्थिक स्थिति थी वो बेहतर थी भारत के अन्य राज्यों से। इसके अलावा अन्य में बात करें तो यहाँ की कृषि और राज व्यवस्था की बात करें तो साम्राज्य की समृद्धि और राजस्व का मूल आधार क्या था? तो उस समय तो बेसिकली अगर बात करेंगे तो कृषि ही थी, कृषि ही थी। साम्राज्य का मूल आधार क्या होगा? कृषि होगी। भाई जितनी अच्छी कृषि उत्पन्न होगी साम्राज्य की स्थिति उतनी ही बेहतर होगी, और कृषि से ही यहाँ की आर्थिक स्थिति भी डिफाइन होती है, है ना। तो साम्राज्य की समृद्धि और राजस्व का जो मूल आधार था वो कृषि की उन्नत स्थिति थी। कृषि की उन्नत स्थिति, कृषि की उन्नत स्थिति के लिए विजयनगर नरेशों ने कृषि भूमि का विस्तार किया और सिंचाई के साधनों को उन्नत बनाया। कृषकों और खेतीहर लोगों के शोषण को रोकने के लिए राजाओं ने लगातार प्रयास किए हैं। तो कुल मिलाकर के जितने भी राजा विजयनगर साम्राज्य पर जितने भी राजाओं ने राज किया है, उन्होंने सबसे ज्यादा जो ध्यान दिया है वो कृषि की उन्नति पर दिया है, ताकि जनता सुखी और समृद्ध रह सके, समृद्ध जीवन जी सके। और जब यदि उनके राज्य की जनता समृद्ध जीवन जिएगी तो उस शासन व्यवस्था का भी की भी समृद्धि होना तय है। तो इन्होंने कुछ ऐसे सिद्धांतों का ही पालन किया है जिससे कि साम्राज्य का विस्तार होता चला गया, उनकी समृद्धि बढ़ती गई। और जब भी किसी शासन व्यवस्था का, की समृद्धि है ना, शासन व्यवस्था समृद्धि हो, समृद्ध होती है तो उसका विस्तार अपने आप होना चालू हो जाता है।
लगान की बात करें यहाँ पर, लगान या भू राजस्व, तो ये लगान और भू राजस्व, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि कृषि मूल आधार थी शासन व्यवस्था की या शासन व्यवस्था की समृद्धि की, तो कृषि मूल आधार थी मतलब क्या? अरे भाई जो कर लिया जाता था, जो भू राजस्व था, ये सबसे बड़ा स्रोत था किसका? शासन की आय का, ठीक है ना। शासन की, राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान या भू राजस्व हुआ करता था। पूरे साम्राज्य, हालांकि इसके अलावा और भी कहीं कर लिए जाते थे, और कहा जाता है आलोचना के रूप में कि विजयनगर साम्राज्य में सबसे ज्यादा कर लिए जाते थे, लेकिन उसके बावजूद जब वहां की जनता सुखी और समृद्ध थी। क्यों? क्योंकि इतनी सुविधाएं राजाओं के द्वारा उनको दी गई थी जनता को। पूरे साम्राज्य में लगान की दर एक जैसी नहीं थी, भूमि के अनुसार उसका वर्गीकरण किया गया था अलग अलग, कहां पर सिंचित भूमि है, कहां पर सूखी भूमि है, कहां पर कौन सी फसल बोई जा रही है, कहां पर कौन सी, तो इस हिसाब से अलग अलग भूमियों का वर्गीकरण कर दिया और उसके हिसाब से ही लगान की दर निश्चित की थी। और सामान्य तौर पर बात करें, सामान्य तौर पर बात करें तो एक बटे पांच भाग निश्चित किया गया था लगान के रूप में। पैदावार का एक बटे पांच भाग, मतलब पांच में से एक भाग जो है, जितनी फसल हुई है उसके पांच भाग, पांच हिस्से कर देंगे, उसमें से एक हिस्सा प्रशासन को देना होता था, ठीक है। इसके कुछ अधिक भी थी, हालांकि भूमि कर के अतिरिक्त मकान, पशु संपत्ति व्यवस्था, सिंचाई उद्योगों आदि पर भी कर लिए जाते थे। तो कर बहुत सारे थे, लेकिन विशेष कर जो था वो लगान ही था, ठीक है। लगान की दर महत्वपूर्ण थी क्योंकि ये सबसे बड़ा स्रोत थी शासन व्यवस्था के आय का। इसके अलावा अन्य में वाणिज्य और व्यापार, वाणिज्य या उद्योग की बात करें तो सरकार के द्वारा विदेशी व्यापार को प्रोत्साहन दिया जाता था। ध्यान सुनिएगा, विदेशी व्यापार की चर्चा हो रही है। जी हाँ, विजयनगर साम्राज्य प्राचीन इतिहास को समझ, लगभग ही प्राचीन इतिहास का ही हिस्सा है, लगभग लगभग बोलूं तो, लेकिन मध्यकालीन में बहमनी साम्राज्य के कारण मध्यकालीन में इसको जोड़ दिया गया है या समय काल के कारण, तो मध्यकालीन का है, लेकिन इतना भी मध्यकालीन नहीं है ये समय, अभी लगभग प्राचीन से बाहर निकल ही रहा है। तो विजयनगर साम्राज्य उस समय में विदेशी व्यापार भी करता था। जी हाँ, विदेशी व्यापार भी करता था और विदेशों से व्यापार करने के लिए उसने बहुत महत्वपूर्ण बंदरगाह बना रखे थे समुद्री तटों पर। और इनके अगर हम बात करें विदेशों की, किस किस से व्यापार होता था, तो मलाया से, बर्मा से, चीन से, अरब से, ईरान, अबिसीनिया, अफ्रीका, पुर्तगाल, ऐसे देशों से इनका व्यापार चलता था। और सिर्फ विदेशी व्यापार ही नहीं बल्कि आंतरिक व्यापार भी इनका काफी समृद्ध था। यहाँ के व्यापारी बहुत समृद्ध थे, सुखी थे। विजयनगर के बाजारों में हीरे मोती खुले बाजारों में बेचे जाते थे। कपड़ा, इत्र, धातुओं के बर्तन, ये बहुत सारे ऐसे वस्तुएं थी जिनका निर्माण दक्षिण भारत के इस विजयनगर साम्राज्य में उनकी जनता के द्वारा किया जाता था।
इसके अलावा पॉइंट नंबर फोर में सांस्कृतिक दशा, तो दोस्तों सांस्कृतिक दशा तो क्या कहें कि जहां का राजा ही, जहां का राजा ही विशेष साहित्य में रुचि रखता हो, जैसे कि यहां पर अगर बात करें यहाँ के सबसे महत्वपूर्ण शासक कृष्णदेव राय की, तो ये तेलुगु साहित्य के सबसे बड़े विद्वान थे उस समय के सबसे बड़े विद्वान। तो जब राजा ही सब किसी साहित्य का बड़ा विद्वान होगा तो ऐसी स्थिति में साहित्य और कला में क्या प्रगति नहीं होगी? एग्जैक्टली होगी। और इसी कारण से वहां पर साहित्य और कला में विशेष प्रगति हुई। बल्कि इनके शासनकाल को, मतलब कृष्णदेवराय के शासनकाल को वहां का स्वर्णिम युग माना जाता, साहित्य की प्रगति का स्वर्णिम युग माना जाता था। उनके दरबार में चित्रकला, संगीत, नृत्य कला, इनके सबकी प्रगति हुई और इस काल में निर्मित कुछ मंदिर भारतीय स्थापत्य कला के सबसे श्रेष्ठ नमूने माने जाते हैं आज। किस कौन सी कला के? स्थापत्य कला के। अंतिम पॉइंट की बात करें, पॉइंट नंबर फाइव में क्या देखें, सामाजिक दशा। तो सामाजिक दशा भी बुरी नहीं थी, बुरी नहीं थी, बहुत बुरी नहीं, बुरी नहीं थी, लगभग बहुत बेहतर थी अभी तक। लेकिन हाँ, इस शासन व्यवस्था के बाद में ही भारतीय जो सामाजिक दशा थी ना, वो गिरने लगी थी, जो अंग्रेजों के जाने के बाद में लगभग फिर संभलना स्टार्ट हुई थी। सामाजिक जीवन सुखी, समृद्ध और शांति में बना हुआ था अभी तक। समाज में ब्राह्मणों का सर्वश्रेष्ठ जो है स्थान हुआ करता था। सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक क्षेत्रों में ब्राह्मणों का काफी सम्मान और महत्व था। समाज में स्त्रियों की दशा बहुत बेहतर थी, स्त्रियां शिक्षित हुआ करती थी, संगीत और अन्य कलाओं में वो निपुण हुआ करती थी। यहाँ तक कि राजा के राजा के यहाँ पर वे लिपिक और अंगरक्षक के रूप में भी काम करती थी। सती प्रथा, बाल विवाह, बहु विवाह, दास प्रथा, वेश्यावृत्ति जैसी कुप्रथाएं अभी तक समाज में नहीं थी, इनको कोई स्थान नहीं था समाज में। ये मध्यकालीन के आते आते जैसे ही मुगलों की एंट्री होती है वैसे ही ये सारी प्रथाएं भारत की जो है समाज व्यवस्था में आना प्रारंभ हो जाती है। तो अभी तक कोई व्यवस्था नहीं थी क्योंकि प्राचीन समय से इनको कोई स्थान दिया ही नहीं गया था। तो विजयनगर साम्राज्य भी कुल मिलाकर के अगर ओवरऑल अध्ययन की हम बात करें तो विजयनगर साम्राज्य कुल मिलाकर के एक समृद्ध साम्राज्य हुआ करता था। यहाँ के सभी शासक जो थे, सभी शासकों ने जनता के जन कल्याण पर विशेष फोकस किया था। क्लियर है दोस्तों? उम्मीद करता हूं पूरा टॉपिक आप लोगों को बेहतर तरीके से कहानी के रूप में समझ आया होगा, कोई डाउट नहीं रहा होगा, कुछ भी रटने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। अभी तक भी तो थोड़ा बहुत भी अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि सर थोड़ा सा कहीं पर जो है मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेक्चर को रिवाइज भी कर सकते हो, समय नहीं है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, पीडीएफ डाउनलोड करो और एक बार पीडीएफ से ही रिवीजन मान लो, पंद्रह मिनट, दस से पंद्रह मिनट में रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का और सारा टॉपिक है जो पूरा एकदम एक स्थान पर इकट्ठा हो जाएगा और आपको पूरे टॉपिक की एक साथ जानकारी मिल जाएगी। क्लियर है दोस्तों? कंटिन्यू रहेगा अब ये लेक्चर, ये सेशन कंटिन्यू रहेगा। लेक्चर नंबर 14 में, मतलब कल वाले सेशन में हम बात करेंगे बहमनी साम्राज्य की, बहमनी साम्राज्य पर पूरे विस्तार से चर्चा करेंगे। क्लियर है? जाने से पहले मैं आप लोगों को फिर से याद दिला दूं, डिस्क्रिप्शन में महत्वपूर्ण लिंक दी गई है।
व्हाट्सएप चैनल की लिंक दी गई है जो आपको ज्वाइन करना अति आवश्यक है, कंपलसरी। ये वाली कंपलसरी है। कंपलसरी किन स्टूडेंट्स के लिए? सभी के लिए नहीं है कंपलसरी, उन स्टूडेंटों के लिए जो स्टडी को लेके सीरियस है और मेरे जो है मुझे कंटिन्यू फॉलो करते हैं, डेली फॉलो करते हैं, सारी क्लासेस देखते हैं और मेरे सेशनों से, मेरे लेक्चरों के माध्यम से ही वो अपनी स्टडी को कंप्लीट कर रहे हैं। तो ऐसे स्टूडेंट के लिए बहुत जरूरी है कि वो व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन करें। फ्री है, कोई चार्जेस नहीं ले जा रहा है आप लोगों से वहां पर। व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम चैनल दोनों को ही ज्वाइन करना कंपलसरी है, दोनों की ही लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इसके अलावा इसके पूरे पीडीएफ, इस टॉपिक के नोट्स की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल होगी, वहां से डाउनलोड कीजिए। इसके अलावा प्रज्ञान हिंदी जो मैंने आपको प्रारंभ में बताया था, जहां पर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूं, नया यूट्यूब चैनल है मेरा प्रज्ञान हिंदी, उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जाकर के उस पर विजिट जरूर कीजिएगा, वहां क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है। यदि आप भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को लेकर के सीरियस है, पढ़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल आ जाइए मेरे साथ में, पूरे विस्तार से वहां पर हम सेशन ले रहे हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thank you so much.